राजधानी के शालिमार बाग स्थित मैक्स अस्पताल में जिंदा नवजात को मृत बताकर परिजनों को सौंपने के मामले में दिल्ली सरकार ने अस्पताल के खिलाफ सख्त कदम उठाया है। दिल्ली सरकार ने अस्पताल की लापरवाही को देखते हुए अस्पताल का license रद्द कर दिया है। आपको बता दें कि दिल्ली पुलिस की ओर से अस्पताल प्रशासन को भेजी गई नोटिस के अलावा दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी इस संबंध में नोटिस जारी किया था। दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य मंत्री satyendra jain ने पहले बताया कि मैक्स अस्पताल को एक और लापरवाही के मामले में बाईस नवंबर को भी नोटिस जारी किया जा चुका था। इसके बाद नवजातों के मामले में भी मैक्स को नोटिस भेजते हुए चेतावनी दी थी। satyendra jain का कहना है कि अब जांच की फाइनल रिपोर्ट आ गई है, जिसके आधार पर अस्पताल का license रद्द किया जाता है। लेकिन मैक्स अस्पताल में पुराने मरीजों का इलाज चल सकता है। मरीज अगर चाहें तो अस्पताल छोड़कर जा भी सकते हैं। साथ ही साथ सरकार की तरफ से अब आरोपी डॉक्टरों पर भी बड़ी कार्रवाई किए जाने के संकेत मिल रहे हैं। सरकार की तरफ से अस्पताल को डॉक्टरों के संबंध में चेतावनी भी दे दी गई है। News Express की रिपोर्ट।